राम राज्य की परिकल्पना, राम राज्य की अफधारना, भगवान राम अयोध्या के शासक थे, उन्होंने जो शासन दिया, उसको एक तरह से पृत्वी पे एक आइडियल शासन माना जाता है, कि अगर शासन हो तो ऐसा हो, राम राज्य की परिकल्पना, उसकी अफधारना उसी की अफधार्नार से प्रेरणा लेके हम दिल्ली में अपनी सरकार चलाने की कोशिश कर रहे हैं हमने ठाना है दिल्ली में कि कोई भुखा नहीं सोना चाहिए सबको उचित राशन मिले अगर कोई गरीब है तो उसको मुफ्ट में राशन दिया जाता है बेघर लोगों के लिए हमने नाइट शेल्टर्स बनाई है जहां पर वो रह भी सकते हैं और उनको खाना भी मुफ्ट मिलता है हमने ठाना है कि हर बच्चे को अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए चाहिए गरीब का बच्चा हो चाहिए अमीर का बच्चा हो और अब दिल्ली में मिलने लगी है अच्छी शिक्षा मिलने लगी है हमने ठाना है कि हर व्यक्ति को अच्छा इलाज मिलना चाहिए चाहिए गरीब आदमियों चाहिए अमीर आदमियों अच्छा इलाज मिलना चाहिए मुफ्त इलाज मिलना चाहिए हमने ठाना है कि हर व्यक्ति को बिजली मुहया होनी चाहिए चाहिए गरीब हो चाहिए अमीरो 24 घंटे बिजली आती है फ्री बिजली मिलती है हर व्यक्ति को पानी मिलना चाहिए पीने का पानी उपलब्ध होना चाहिए पानी की लब्दता को भी कोने कोने तक पहुचानी क्यों कोशिश कर रहे हैं और पानी भी मुफ्त किया दिल्ली के अंदर जितने बुजूर्गे हैं हमारे बुजूर्गों की इच्छा होती है कि जिन्दगी में एक बार कोई तीर्थिस्तान तो मैं करके आऊं अलग-अलग कारणों से कई लोग नहीं जा पाते तो बुजूर्गों को फ्री तीर्थियात्रा करवाते हैं हम लोग महिलाओं की सुरक्षा सब की सुरक्षा सब सुरक्षित महसूस करें राज्ये के अंदर इसके लिए कई कदम हम लोगों ने उठाए हैं सब को सुरक्षा प्रदान करने की हम लोग कोशिश करते हैं और कोई कैसा भी चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो चाहे इस जात का हो चाहे उस जात का हो चाहे इस धरम का हो सब को बराबरी का हक मिलना चाहिए सब को सम्मान मिलना चाहिए सब प्यार महब्बत से रहें ऐसा तो राम राज्य की अवधारना के अनुरूप चलके हम लोग कोशिश कर रहे हैं राम राज्य बहुत बड़ी चीज है हम बहुत छोटे हैं लेकिन वो हमारे लिए एक तरह से प्रेरना का स्तुरोत है को लाइक करें